तो देखिए आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, झारखंड सरकार द्वारा संचालित ऊर्जा मित्र योजना का उद्देश्य आपको बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि बिजली उपभोक्ताओं को ऑनलाइन सुविधा प्रदान करना इसका जो है उद्देश्य है। ध्यान रखिएगा झारखंड राज्य में आप लोग का ऊर्जा मित्र योजना एक मार्च 2017 को देखिए स्टार्ट किया गया। एक मार्च 2017 से यह योजना चल रही है और ये इस योजना के माध्यम से दोस्तों ध्यान रखिए और क्या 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 सुविधा उपलब्ध कराया गया है। तो इस योजना के तहत जो है आधुनिक तकनीकों से युक्त ऊर्जा मित्र बिजली उपभोक्ताओं के घर जाकर उन्हें ऑनलाइन बिजली बिल भुगतान करने की सुविधा प्रदान करेंगे। और दोस्तों दूसरा नंबर में इस योजना के तहत जो है बिजली बिल के भुगतान की जानकारी उपभोक्ताओं को जो है एसएमएस अथवा ईमेल के माध्यम से जो है प्राप्त की प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग का ये सेकंड है। देखिए झारखंड सरकार के पेयजल तथा स्वच्छता विभाग के मंत्री कौन है? तो इसका देखिए सही आंसर होगा मिथिलेश ठाकुर। झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री आप लोग का देखिए मिथिलेश ठाकुर है। बी नंबर देखिए आप लोग का यहाँ पर बादल पत्रलेख यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि इसका ये कौन से मंत्री है दोस्तों ध्यान झारखंड सरकार के, तो ध्यान रखिएगा कृषि विभाग के मंत्री हैं, पशु कृषि पशुपालन सहकारिता एवं मत्स्य विभाग के जो है मंत्री हैं आप लोग का बादल पत्रलेख। देखिए बन्ना गुप्ता दोस्तों ध्यान रखिएगा, बन्ना गुप्ता जो है स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के देखिए मंत्री है आप लोग का बन्ना गुप्ता। आपदा प्रबंधन विभाग के भी देखिए मंत्री संभाले हुए हैं बन्ना गुप्ता, ठीक है। यहाँ पर रामेश्वर उरांव दोस्तों ध्यान रखिए, यह जो यह जो है योजना सह वित्त विभाग के मंत्री हैं, वाणिज्य विभाग के भी मंत्री हैं, खाद्य सार्वजनिक वितरण तथा उपभोक्ता मामले के में विभाग मंत्री हैं रामेश्वर उरांव। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। हेमंत सोरेन झारखंड विधानसभा में इनमें से किस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं? देखिए इसका सही आंसर को बरहेट दोस्तों ध्यान रखिएगा, बी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा, ठीक है। हेमंत सोरेन दोस्तों देखिए, हेमंत सोरेन जो है बरहेट तथा दुमका दो सीटों से देखिए निर्वाचित हुए थे, ठीक है, दो सीट से निर्वाचित हुए थे। उन्होंने बरहेट सीट को देखिए विधानसभा सदस्य के रूप में सबसे पहले शपथ ग्रहण किया और बरहेट विधानसभा के विधायक के रूप में जो है शपथ ग्रहण के बाद हेमंत सोरेन ने दुमका विधानसभा सीट को जो है इस्तीफा सौंप दिया था, ठीक है। तो अभी आप लोग बरहेट से यहाँ पर देखिए आप लोग का जो है ये प्रतिनिधित्व करते हैं। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। झारखंड पंचायती राज अधिनियम के तहत राज्य के अधिसूचित क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितना आरक्षण का प्रावधान किया गया है? देखिए दोबारा क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। झारखंड पंचायती राज अधिनियम के तहत राज्य के अधिसूचित क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों की बात हो रही है, ठीक है, एसटी के लिए कितना आरक्षण यहाँ पर देखिए प्रावधान किया गया है। ये अधिसूचित क्षेत्र है, ठीक है, और एक होता है गैर अधिसूचित क्षेत्र, ये अधिसूचित क्षेत्र है, तो आपको बताना है अधिसूचित क्षेत्र में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितना आरक्षण का देखिए प्रावधान किया गया पंचायती राज अधिनियम के तहत। दोस्तों ध्यान रखिए ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का फोर है, ठीक है। देखिए झारखंड पंचायती राज अधिनियम जो कि 2001 पंचायती राज अधिनियम 2001 है, मैं अधिसूचित क्षेत्रों में देखिए जो आप लोग को ध्यान रखिएगा 80 प्रतिशत जो है ठीक है, यहाँ पर डी नंबर इसका सही आंसर होगा। अस्सी प्रतिशत आरक्षण यहाँ पर प्रावधान किया गया है तथा गैर अधिसूचित क्षेत्र में दोस्तों ध्यान रखिएगा पचास प्रतिशत आरक्षण का देखिए प्रावधान किया गया है। ठीक है, झारखंड पंचायती राज अधिनियम के तहत दोस्तों पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए जो है पचास प्रतिशत आरक्षण का जो है व्यवस्था किया गया है। आइए अगले क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आप लोग का फाइव है। देखिए क्वेश्चन है फाइव, निकेल झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला में पाया जाता है? तो देखिए एक खनिज है निकेल, तो आपको बतानी है सो कौन सा जिला में देखिए निकेल पाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ईस्ट सिंहभूम यानी पूर्वी सिंहभूम, दोस्तों आप लोग कंफ्यूज नहीं होना एग्जाम में। देखिए अब बहुत से स्टूडेंट्स पूर्वी सिंहभूम पढ़ के जाएंगे और वहाँ ईस्ट सिंहभूम लिखा हुआ आएगा तो ध्यान में नहीं रहेगा, लेकिन आप लोग को ध्यान में रखना है ईस्ट और पूर्वी एक ही होता है। ठीक है, पूर्वी सिंहभूम इसका जो है सही आंसर होगा डी नंबर। ठीक है, ध्यान रखिए सो फोर पॉइंट सेवन सिक्स प्रतिशत भारत के जो है कुल भंडार का हिस्सा है निकेल का। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा निकेल जो है झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला में पाया जाता है? तो यहाँ पर पूर्वी सिंहभूम यानी ईस्ट सिंहभूम सही आंसर होगा। फोर पॉइंट सेवन सिक्स प्रतिशत भारत के कुल भंडार का हिस्सा है आप लोगों का निकेल का। आइए अगले क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पूर्वी सिंहभूम जिले के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत कितना शेष पहाड़ों और पहाड़ियों में शामिल है जिसमें ग्रेफाइट है? ठीक है, आपको ये बतानी है। देखिए बहुत ही मतलब अच्छा क्वेश्चन है। पूर्वी सिंहभूम जिले के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत कितने शेष पहाड़ों और पहाड़ियों में शामिल है जिसमें ग्रेनाइट है? देखिए इस क्वेश्चन का आप लोगों का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा ए नंबर। ध्यान रखिए दोस्तों जो कि 53 प्रतिशत इसमें जो है राइट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा रांची के तुपुदाना के पास जो है ग्रेनाइट की यहाँ पर जो है आप लोग का उपलब्धता है। ठीक है, रांची के तुपुदाना के पास ग्रेनाइट की उपलब्धता है, परंतु अभी तक देखिए इसका जो है पर्याप्त खनन नहीं हो पाया है। इसका प्रयोग देखिए भवन निर्माण में जो है, भवन निर्माण क्षेत्र में देखिए किया जाता है ग्रेनाइट का उपयोग। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। गिरिडीह जिला झारखंड से किस जिले में बना है? गिरिडीह जिला झारखंड से किस जिले से बना है आपको ये बतानी है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों, जो कि गिरिडीह जिला आप लोग का हजारीबाग जिले से बना है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसका बी नंबर इसका राइट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों गिरिडीह जिला आप लोग का देखिए इसकी स्थापना जो कि चार दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर में देखिए किया गया है गिरिडीह जिला के स्थापना जो कि हजारीबाग जिला से अलग करके। ठीक है, देखिए गिरिडीह जिला का मुख्यालय गिरिडीह ही है। और दोस्तों गिरिडीह जिला का जो है क्षेत्रफल की बात करें तो कितना है, चार हज़ार नौ सौ बासठ किलोमीटर स्क्वायर देखिए इसका जो है क्षेत्रफल है। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। झारखंड के गिरिडीह जिले में प्रचुर मात्रा में कौन सा खनिज पाया जाता है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए झारखंड के गिरिडीह जिला में प्रचुर मात्रा में कौन सा खनिज पाया जाता है?
तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? देखिए ए नंबर इसका राइट आंसर होगा, जो कि अबरक देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। गिरिडीह जिला में जो है प्रचुर मात्रा में कौन सा खनिज पाया जाता है, तो अबरक यहाँ पर देखिए आप लोग का सही आंसर होगा। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए यहाँ की जो है प्रमुख गिरिडीह जिला की जो है प्रमुख खनिज कोयला है, अबरक है, क्वार्ट फिर क्वार्टजाइट है, ठीक है। तो क्वार्टजाइट बोल रहे हैं हम, उच्चारण आप समझ सकते हैं क्वार्टजाइट, ठीक है, ये क्वार्टजाइट है, कोयला है और यहाँ पर अबरक देखिए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है गिरिडीह जिला में, ठीक है। ये दोस्तों गिरिडीह जिला का जो है प्रमुख पर्यटक स्थल हम लोग बात करें तो ध्यान पारसनाथ पहाड़ी है, उसरी जलप्रपात है, इसका जो है प्रमुख पर्यटक स्थल है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, योगिनी शक्तिपीठ किस देवी से जुड़ी हुई है? योगिनी शक्तिपीठ किस देवी से जुड़ी है आपको ये बतानी है। चलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी नंबर, ध्यान रखिएगा, जो कि सती माता के देवी से देखिए जुड़ी हुई है योगिनी शक्तिपीठ। तो योगिनी शक्तिपीठ दोस्तों कहाँ पर है? तो ध्यान रखिए बारकोपा पहाड़ी, ठीक है, बार बाराकोपा, ठीक है, बाराकोपा पहाड़ी में देखिए आप लोग का जो यहाँ पर योग, योगिनी शक्तिपीठ स्थित है, जो कि सती माता के सती माता से देखिए मतलब यह जुड़ी हुई है। बाराकोपा पहाड़ी सो कहाँ पर है? तो गोड्डा जिला में है। यहाँ पर देखिए इस मंदिर में ये मान्यता है कि यहाँ जो है माँ सती जी के दाहिने जांग देखिए गिरी थी, जिसके आकृति जो है यहाँ पर आकृति प्रस्तर अंश यहाँ देखिए स्थापित है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड राज्य में गाँवों की कुल संख्या आपको कितनी है, आपको ये बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा बत्तीस हज़ार छः सौ बीस, देखिए इसमें राइट आंसर होगा। झारखंड राज्य में गाँव की कुल संख्या आप लोग का जो है कितनी है, तो बत्तीस हज़ार छः सौ बीस देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। दोस्तों हम लोग झारखंड राज्य में प्रखंड की बात करें तो ध्यान रखिए झारखंड राज्य में प्रखंडों की संख्या आप लोग का दो सौ तिरसठ है, ठीक है। अनुमंडल आप लोग का देखिए झारखंड में जो है पैंतालीस अनुमंडल है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा अधिसूचित प्रखंड की हम लोग यहाँ पर देखिए बात करें तो झारखंड में अधिसूचित प्रखंड 112 है, ठीक है। जिला परिषद की संख्या आप लोग यहाँ पर देखें तो 24 जिला परिषद है। वार्ड हम लोग देखें झारखंड में दोस्तों जो कि चौदह सौ देखिए वार्ड आप लोग का देखिए झारखंड में है। ग्राम पंचायत हम लोग यहाँ पर देखें देखें झारखंड में तो चार हज़ार पाँच सौ उनसठ देखिए आप लोग का जो झारखंड में ग्राम पंचायत है। और अधिसूचित पंचायत की संख्या हम लोग देखें तो दो हज़ार इकहत्तर जो आप लोग का अधिसूचित पंचायत है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड में आदिवासी समूह के लिए हंटर समूह का प्रकार है। तो बताइए दोस्तों इसमें झारखंड में आदिवासी समूह के लिए हंटर समूह का प्रकार इसमें कौन सा है? तो सी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा, हिल खरिया इसमें देखिए राइट आंसर होगा, ठीक है। सी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। ये क्वेश्चन नंबर दोस्तों ध्यान रखिएगा इलेवन है। आइए अगले क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। देखिए सावन के महीने में किस तरह का त्यौहार मनाया जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा, ध्यान रखिए दोस्तों हरियाड, ठीक है। यहाँ पर ए नंबर इसका जो है राइट आंसर होगा। देखिए हरियाड जो है संथाल जनजाति द्वारा मनाया जाता है, जो कि काफ़ी प्रचलित है। और ध्यान रखिए धान में जो है हरियाली आने पर अच्छी फसल के लिए जो है सावन में मनाया जाता है हरियाड, ठीक है, हरियाड त्यौहार।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड के पलामू जिले में निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा पाया गया है? झारखंड के पलामू जिला में निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा पाया गया है, आपको ये बतानी है। देखिए इसका सही आंसर का ए नंबर दोस्तों, जो कि कोरबा जनजाति, ठीक है, कोरबा जनजाति दोस्तों जो कि देखिए झारखंड के पलामू प्रमंडल में देखिए पाया जाता है, ठीक है। ध्यान रखिए यह जनजाति को जो है कोलेरियन जनजाति समूह का जनक माना जाता है। दोस्तों ध्यान रखिए इन्हें जो है झारखंड सरकार द्वारा शिकारी संहारकर्ता माना जाता है, ठीक है। यह जनजाति दोस्तों मूलतः पला, पलामू प्रमंडल में ही पाई जाती है, ठीक है। इसका जो है आगमन मध्य प्रदेश से हुआ है। आइए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, झारखंड के पश्चिम में कौन सा राज्य स्थित है, आपको ये बतानी है। देखिए झारखंड के पश्चिम में दोस्तों यहाँ पर आप लोग का छत्तीसगढ़ स्थित है, ठीक है। ध्यान रखिए झारखंड के जो है पश्चिम में छत्तीसगढ़ स्थित है और पश्चिमी उत्तर में जो है उत्तर प्रदेश स्थित है, ठीक है। और झारखंड के दोस्तों उत्तर में आप लोग का जो है बिहार स्थित है। दक्षिण में देखिए आप लोग का जो है उड़ीसा स्थित है, झारखंड के दक्षिण में उड़ीसा स्थित है और पूरब में देखिए पश्चिम पश्चिम बंगाल आप लोग का जो है स्थित है झारखंड के। अगला यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, हजारीबाग किस राष्ट्रीय मार्ग पर स्थित है? हजारीबाग देखिए किस राष्ट्रीय मार्ग पर स्थित है, आपको ये बतानी है। देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों सी नंबर, ठीक है, जो कि एन एस थर्टी थ्री इसमें जो है देखिए सही आंसर होगा। आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों एन एस थर्टी थ्री जो है देखिए बरही से बारागोड़ा, ठीक है, बरही से लेकर के बारागोड़ा तक देखिए इसका देखिए विस्तार है एन एस थर्टी थ्री का। बरही से लेकर के बारागोड़ा तक देखिए इसका जो है विस्तार है एन एस थर्टी थ्री थी, एन एस थर्टी थ्री का। एन एस थर्टी थ्री की कुल लंबाई दोस्तों हम लोग देखें तो झारखंड में कितनी है, तो तीन सौ तैंतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर देखिए इसका जो है कुल लंबाई है झारखंड में। झारखंड की देखिए जीवन रेखा कहा जाता है एन एस थर्टी थ्री को। और दोस्तों एन एस थर्टी थ्री पर एन एस थर्टी थ्री जो कि दोस्तों छः जिलों से होकर गुजरती है, सबसे ज़्यादा जिला से होकर गुजरता है एन एस थर्टी थ्री, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, आपको ये बतानी है। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लोधा बूढ़ाघाघ जलप्रपात इसमें देखिए सही आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा यह जो देखिए लातेहार जिला में स्थित है, लोधा बूढ़ाघाघ जलप्रपात आप लोग का लातेहार जिला में स्थित है। एक सौ सैंतीस मीटर देखिए इसकी ऊंचाई है और फीट में बात करें तो देखिए चार सौ पचास फीट देखिए जो है फीट में है, ठीक है। और एक सौ सैंतीस मीटर देखिए मीटर में है और चार सौ पचास जो है फीट में है, ठीक है। यह कौन से नदी में स्थित है, उत्तरी कोयल नदी में देखिए आप लोग का स्थित है बूढ़ा लोधाघाघ जलप्रपात, ठीक है। ध्यान रखिए सो यहाँ पर देखिए चलिए ऑप्शन दिया आप लोग का जोन्हा जलप्रपात जो कि गौतम धारा जलप्रपात के रूप में भी इसे जाना जाता है, रांची के देखिए राढ़ू नदी पर स्थित है। ध्यान रखिए कौन सा नदी दोस्तों, यहाँ पर देखिए राढ़ू नदी पर देखिए स्थित है, रांची के राढ़ू नदी पर स्थित है आप लोग का जोन्हा गौतम धारा जलप्रपात, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया हो दसम जलप्रपात दोस्तों ध्यान रखिएगा रांची, रांची में देखिए स्थित है, रांची जिले में। और यहाँ पर कां, कांची नदी पर देखिए यह स्थित है दसम जलप्रपात, ध्यान रखिए कांची नदी पर स्थित है, ठीक है। देखिए रजरप्पा जलप्रपात जो कि देखिए रामगढ़ में स्थित है, दामोदर एवं भैरवी नदी के संगम पर देखिए स्थित आप लोग का जो है रजरप्पा जलप्रपात।
चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, बोकारो शहर किस नदी के तट पर बसा है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा दामोदर, ठीक है, ए नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों दामोदर नदी का जो है अफवाह क्षेत्र कहाँ कहाँ है दोस्तों, हम आपको ये आप लोगों को देखिए ध्यान रखना जरूरी है, ठीक है। तो दामोदर नदी का दोस्तों अफवाह क्षेत्र आप लोगों का ध्यान रखिएगा, हजारीबाग है, गिरिडीह है, धनबाद है, बोकारो है, लातेहार है, रांची है, लोहरदगा है। ये दोस्तों सात जिला आप लोग का देखिए दामोदर नदी के अफवाह क्षेत्र है, ठीक है। क्वेश्चन आप लोग का एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, पूछ देगा आपका हजारीबाग जो है कौन से नदी के शहर बसा हुआ है। तो दोस्तों बिल्कुल आप लोग देखिए दामोदर यहाँ आप लोग का ऑप्शन रहेगा तो दामोदर आप लोगों को जो है ऑप्शन मारना है, ठीक है। तो ध्यान रखिए हजारीबाग है, गिरिडीह है, धनबाद है, बोकारो है, लातेहार है, रांची है, लोहरदगा है, ये सब जिले देखिए दामोदर नदी के जो है अफवाह क्षेत्र हैं। दामोदर नदी का अफवाह क्षेत्र दोस्तों झारखंड में देखें तो 12,800 किलोमीटर इस वर्ग किलोमीटर स्क्वायर में देखिए फैला हुआ है, ठीक है, 12,800 किलोमीटर स्क्वायर में। दोस्तों ध्यान रखिए दामोदर नदी की जो है कुल लंबाई हम लोग बात करें तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर है इसकी, और यहाँ पर जो है मील में बात करें तो तीन सौ अड़सठ मील है। झारखंड में दोस्तों यहाँ देखिए दो सौ बानवे, दो सौ नब्बे किलोमीटर क्षेत्र में देखिए फैला हुआ आप लोग का दामोदर नदी, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखिएगा इसका जो है कहाँ से निकली है दामोदर नदी, टोरी लातेहार छोटा नागपुर पठार से देखिए इसका जो है उद्गम स्थल है, और जाकर दोस्तों हुगली पश्चिम बंगाल में जाकर, हुगली नदी जो पश्चिम बंगाल में जाकर के देखिए मिल जाती है, ठीक है। इसकी सहायक नदियाँ बात करें तो बराकर है, बोकारो है, कोनार है, जमुनिया है, कतरी है, भेड़ा है, ठीक है। ये सब देखिए इसके जो है सहायक नदियाँ हैं। दोस्तों देखिए बोकारो को जो है ध्यान रखिएगा स्टील सिटी के नाम से भी जो है जाना जाता है। दामोदर नदी की दोस्तों अफवाह क्षेत्र हम आपको जो बता चुके हैं, दोबारा रिपीट करते हैं। अफवाह क्षेत्र हजारीबाग है, गिरिडीह है, धनबाद है, बोकारो है, लातेहार है, रांची है, लोहरदगा है, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में प्रदेशीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? दोस्तों यहाँ पर देखिए प्रादेशीय राजमार्गों की लंबाई पूछ रहा है तो देखिए अड़सठ सौ अस्सी किलोमीटर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी या उच्चतर ऊंची सॉरी पश्चिमी या उच्चतर रांची की पठार को स्थानीय स्तर पर डैश के नाम से जाना जाता है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों पाट क्षेत्र है, ठीक है। पश्चिमी या उच्चतर रांची की पठार को स्थानीय स्तर पर देखिए पाट क्षेत्र के नाम से जो है जाना जाता है। देखिए दोस्तों एग्जाम में किस तरह का सवाल पूछता है, यहाँ पर देखिए उसी तरह का हम सवाल लेकर के आए हैं, ठीक है। तो बिल्कुल दोस्तों वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से देखिए, लाइक नहीं किया तो जरूर लाइक कीजिएगा वीडियो को। तो चलिए इसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं। पाट क्षेत्र दोस्तों ध्यान रखिए सब पाट क्षेत्र का अर्थ होता है समतल जमीन, और दोस्तों पारसनाथ के अतिरिक्त यह जो है झारखंड का सबसे ऊंचा भाग है, ठीक है। इसका विस्तार जो है रांची के उत्तर पश्चिम हिस्से से लेकर के पलामू जिले के दक्षिण हिस्से तक है, ठीक है। इसकी आकृति दोस्तों पाट क्षेत्र की आकृति कैसे है तो त्रिभुजाकार है। सबसे पहले दोस्तों देखिए विस्तार, इसको हम इसका दोबारा रिपीट कर रहे हैं, ध्यान रखिए विस्तार इसका, जो कि रांची के उत्तर पश्चिम हिस्सा से लेकर के पलामू के जो है पलामू जिले के दक्षिण हिस्से तक है, ठीक है। और रांची के उत्तर पश्चिम हिस्सा से लेकर के पलामू जिले के दक्षिण हिस्सा तक है, ठीक है। इसकी आकृति कैसी है तो त्रिभुजाकार है। ऊपरी भाग को देखिए, पाट क्षेत्र के ऊपरी भाग को जो है टांड कहा जाता है, टांड दोस्तों, ठीक है। पाट क्षेत्र के ऊपरी भाग को देखिए टांड कहा जाता है और निचली भाग को जो है दोन कहा जाता है। झारखंड का सबसे ऊंचा पाट बात करें तो दोस्तों नेतरहाट का पाट है, जो कि दोस्तों 1180 मीटर है और इसके बात करें तो फीट में तो अड़तीस सौ इकहत्तर फीट है, ठीक है। सबसे ऊंचा पाट कौन सा है? नेतरहाट पाट है, जो कि 1180 मीटर है और फीट में देखिए तो अड़तीस सौ इकहत्तर फीट है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कर्क रेखा झारखंड के किस शहर को बीच से काटती हुई गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा झारखंड के किस शहर को देखिए बीच से काटती हुई गुजरती है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों। चलिए हम लोग बात करते हैं कर्क रेखा जो है झारखंड के और कौन-कौन से शहर से गुजरती है, कौन-कौन से जिले से, तो ध्यान रखिएगा कर्क रेखा जो है झारखंड राज्य के बिल्कुल मध्य से गुजरती है, ठीक है। यह राज्य के जो है लातेहार के नेतरहाट से गुजरता है, लोहरदगा के जो है किसको, लोहरदगा से किसको, ठीक है, इस जगह से देखिए गुजरता है। गुमला से, गुमला से भी गुजरते हैं, रांची से, रांची से आप लोग का कांके और ओरहामांझी, ठीक है, ये दोनों जगह से गुजरता है आप लोग का कर्क रेखा। तथा रामगढ़ के जो है, रामगढ़ के जो है गोला से, रामगढ़ के जो है गोला से देखिए आप लोग का जो है गुजरता है। तो इस इतना जगह से देखिए आप लोग का जो है कर्क रेखा होकर के गुजरती है दोस्तों, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखते हैं। झारखंड की वार्षिक वर्षा, झारखंड की वार्षिक औसत वर्षा क्या है आपको ये बतानी है। देखिए मिलीमीटर में हम लोग हमेशा सेंटीमीटर में पढ़े हैं, लेकिन दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है मिलीमीटर में। देखिए मिलीमीटर से हम आपको क्वेश्चन लेकर के आए हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि चौदह सौ मिलीमीटर, ठीक है। तो देखिए इसका जो है सेंटीमीटर की बात करें तो यानी 140 सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। तो ध्यान रखिए 140 सेंटीमीटर यहाँ देखिए इसका जो है औसत वार्षिक वर्षा है झारखंड की। तो दोस्तों ध्यान रखिए औसत जो कि 140 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा है आप लोग का, यह, यह जो है क्षेत्र मध्यम वर्षा वाला प्रदेश है, ठीक है। झारखंड के जो है झारखंड में कुल वर्षा का 80% जो है जल वर्षा ऋतु में बरस जाती है, ठीक है। झारखंड में जो है कुल वर्षा का 80% जल वर्षा ऋतु में बरस जाती है। वार्षिक वर्षा अंतराल राज्य का देखिए कितना है, तो ध्यान रखिएगा वार्षिक वर्षा अंतराल राज्य का 100 से 200 सेंटीमीटर देखिए आप लोग का जो है वार्षिक वर्षा अंतराल है। झारखंड में दोस्तों ध्यान रखिए दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों द्वारा जो है वर्षा होती है, ठीक है। तो देखिए सो अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का 22 है, ध्यान रखिए क्वेश्चन नंबर आप लोग का 22 है। देखिए कोडरमा, झुमरी तिलैया तथा मांधर पहाड़ी के आसपास के इलाके में किस प्रकार की देखिए मिट्टी पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि कोडरमा, झुमरी, तलैया, मांदर के आसपास जो है माइका युक्त मिट्टी पाई जाती है। इसको दोस्तों देखिए अभ्रक मूलक मिट्टी भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, माइका युक्त मिट्टी जो है अभ्रक मूलक मिट्टी भी कहा जाता है। यह मिट्टी अत्यंत उपजाऊ होती है, लेकिन दोस्तों इन क्षेत्रों में जो है जल की कमी के कारण इस मिट्टी में जो है समुचित ढंग से जो है कृषि कार्य संभव नहीं हो पाया है, ठीक है। इस मिट्टी का रंग दोस्तों ध्यान रखिएगा हल्का गुलाबी जो है इसका रंग होता है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है रेतली मिट्टी, जो कि आप लोग ध्यान रखिएगा रेतली मिट्टी जो है पूर्वी हजारीबाग तथा धनबाद क्षेत्र में देखिए इसका जो है विस्तार है। यह मिट्टी देखिए दामोदर घाटी क्षेत्र में मूलतः फुसफुस बलुआई मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। इस मिट्टी में जो है मोटे अनाज की की जाती है, सो ध्यान रखिएगा इस मिट्टी में जो है मोटे अनाज की खेती की जाती है। दोस्तों देखिए अगला आप लोग का मिट्टी है काली मिट्टी, जो कि आप लोग ध्यान रखिएगा काली मिट्टी देखिए ये जो है राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में देखिए पाया जाता है। इसे दोस्तों रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। इस मिट्टी में लोहा, चूना, मैग्नीशियम तथा एल्युमिनियम का जो है मिश्रण पाया जाता है, ठीक है। आइए हम लोग देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य को कितने कृषि मौसम क्षेत्र में जो है बांटा गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी नंबर दोस्तों, तीन कृषि मौसम क्षेत्र में देखिए बांटा गया है, ठीक है। पहला तो आप लोगों का ध्यान रखिए खरीफ फसल, दूसरा जो है रबी फसल और तीसरा जो है दोस्तों जायद फसल, ठीक है। तो खरीफ फसल जो कि आप लोग ध्यान रखिएगा, खरीफ फसल का जो है मानसून समय होता है देखिए जून जुलाई में स्टार्ट हो जाता है दोस्तों, और यहाँ पर जो देखिए सितंबर अक्टूबर में देखिए खरीफ फसल को जो है काट लिया जाता है, ठीक है। उसी तरह से रबी फसल जो है देखिए ठंडे मौसम में देखिए इसका जो है मतलब बुआई किया जाता है, और, और दोस्तों ध्यान रखिएगा अक्टूबर नवंबर में इसके देखिए जो है बुआई होती है और मार्च में देखिए इसकी जो है कटाई कर ली जाती है, ठीक है। उसी तरह से ध्यान रखिए जायद फसल जो कि जिसको गर्म फसल भी कहा जाता है, जायद फसल जो कि दोस्तों देखिए छोटे मौसम की फसल होती है। यह फसल जो है मार्च अप्रैल में बोई जाती है और जून जुलाई में देखिए इसकी जो है काट ली जाती है, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग का देखिए झारखंड में तीन कृषि मौसम क्षेत्र में देखिए आप लोग का जो है बांटा गया है झारखंड को, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए झारखंड झारखंड के किस शहर को मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है? तो इसका देखिए सही आंसर होगा सर रांची, बी नंबर देखिए इसका राइट आंसर होगा। झारखंड के किस शहर को मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है? यहाँ पर रांची इसका जो है सही आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा सो इसका राइट आंसर होगा रांची, बी नंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं ऑप्शन आप लोगों का धनबाद दिया हुआ है। धनबाद को दोस्तों देखिए खदानों का शहर धनबाद को कहा जाता है, ठीक है। झारखंड के देखिए कोयला राजधानी में देखिए धनबाद को कहा जाता है, कोय कोयला नगरी भी देखिए झारखंड को जो है झारखंड में धनबाद को ही कहा जाता है, ठीक है। उसी तो यहाँ पर देखिए हजारीबाग ऑप्शन है, तो ध्यान रखिए हजारीबाग जो है हजार बागों का शहर हजारीबाग को कहा जाता है। रांची को दोस्तों देखिए और भी देखिए रांची को जो है झारखंड का शिमला देखिए रांची को कहा गया है, झरनों का शहर भी देखिए रांची को ही कहा गया है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
एल्युमिनियम का कारखाना झारखंड में किस वर्ष स्थापित हुआ है? अल्युमिनियम का कारखाना झारखंड में किस वर्ष स्थापित हुआ है, आपको यह बतानी है। देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि 1938 में, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, अल्युमिनियम का कारखाना झारखंड में आप लोग का किस वर्ष स्थापित हुआ है, तो 1938 इसका जो है सही आंसर होगा। याद कर लीजिए दोस्तों, एग्जाम में आप लोग का क्वेश्चन पूछ भी सकता है, ठीक है। देखिए झारखंड में जो है मुरी रांची में जो है इंडियन एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड द्वारा 1938 में देखिए इसका जो है स्थापित किया गया है, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिएगा झारखंड के जो है मोरी रांची, मोरी रांची में, मोरी कहाँ पर है तो रांची में है, ठीक है, जो कि इंडियन एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड द्वारा 1938 में जो है देखिए इसका स्थापित किया गया है। भारत में जो है एल्युमिनियम अयस्क का 16%, ठीक है, भारत में एल्युमिनियम अयस्क का 16% भाग झारखंड से प्राप्त होती है। यह भारत का देखिए दूसरा सबसे पुराना एवं दूसरा सबसे बड़ा संयंत्र है दोस्तों, ठीक है। इस संयंत्र को देखिए लोहरदगा और पलामू से बॉक्साइट के रूप में कच्चे माल की प्राप्ति होती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस संयंत्र को जो है कच्चे माल की प्राप्ति कहाँ से होती है, तो लोहरदगा और पलामू से जो है बॉक्साइट के रूप में कच्चे माल की प्राप्ति होती है। एल्युमिनियम जो कि स्थित है कहाँ दोस्तों, आप लोग का ध्यान रखिए झारखंड रांची में। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। रांची का फाउंड्री फोर्ज कारखाना किस देश की मदद से स्थापित हुआ है? देखिए आप लोग इसका आंसर देना चाहिए जितने भी स्टूडेंट्स रेगुलर पढ़ रहे हैं। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ए नंबर, ठीक है, जो कि चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया इसमें देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। ध्यान रखिए सो यह जो आप लोग का कारखाना है यह एक ढलाई भट्टी है, ठीक है। इसमें जो है भारी मशीन या औजार का देखिए निर्माण के लिए लोहे को गलाने एवं विशेष आकृतियों में जो है ढालने का काम किया जाता है। ध्यान रखिएगा सो रांची के जो फाउंड्री फोर्ज कारखाना किस देश के मदद से स्थापित हुआ है, तो चेकोस्लोवाकिया इसमें देखिए इसमें आप लोग को जो है सही आंसर होगा। या किस तरह का कारखाना, तो ध्यान रखिए यह एक ढलाई भट्टी है। इसमें जो है भारी मशीन या औजार के निर्माण के लिए जो है लोहे को गलाने एवं विशेष आकृतियों में जो है ढालने का काम किया जाता है। यह दोस्तों ये जो फाउंड्री फोर्ज कारखाना है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग नाम सुने होंगे एच ई सी, ठीक है, एच ई सी जो कि हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन है द्वारा देखिए तीन संयंत्रों की जो स्थापना की गई है रांची में, ठीक है। कौन कौन से दोस्तों, देखिए हैवी मिशन प्लांट, ठीक है, हैवी मिशन प्लांट है, हैवी मिशन टूल्स है और फाउंड्री फोर्ज है, ठीक है। ये तीनों देखिए एच ई सी के द्वारा स्थापित किया गया है रांची में, ध्यान रखिएगा दोस्तों। जो कि देखिए हैवी मिशन प्लांट दोस्तों ध्यान रखिए रूस की सहायता से देखिए स्थापना किया गया है। Heavy mission heavy machine tool plant जो है देखिए चेकोस्लोवाकिया की सहायता से किया गया और फाउंड्री फोर्ज देखिए चेकोस्लोवाकिया, दो जो है चेकोस्लोवाकिया से किया गया और एच ई सी को हैवी मिशन प्लांट जो कि ध्यान रखिएगा रूस की सहायता से किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए एच ई सी की स्थापना देखिए बात करें कब हुआ था, तो उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ अंठावन में देखिए एच ई सी की स्थापना हुई है। एच ई सी की स्थापना कब हुआ तो देखिए उन्नीस सौ अंठावन में रूस एवं चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से किया गया रांची के हटिया नामक स्थान पर, ठीक है। और उन्नीस सौ चौंसठ में देखिए यहाँ से जो उत्पादन स्टार्ट हुआ है इस संयंत्र से देखिए कल कल कारखानों के लिए ध्यान रखिएगा मशीनें, कल पुर्जे एवं इंजीनियर इंजीनियरिंग वस्तुओं का यहाँ पर देखिए निर्माण किया जाता है, ठीक है।
तो आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के किस जिले में दालमा अभ्यारण्य स्थित है? देखिए आपको बताना है दालमा अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो है सही आंसर क्या होगा, बी नंबर जो कि पूर्वी सिंहभूम में है, ठीक है। ध्यान रखिए इसकी स्थापना सो दालमा अभ्यारण्य की देखिए स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में किया गया था। इसकी कोई यह देखिए एक सौ तिरानवे किलोमीटर स्क्वायर में देखिए जो है फैला हुआ है, ठीक है। यह जो है एक सौ तिरानवे किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। उन्नीस सौ छिहत्तर में देखिए दालमा अभ्यारण्य की जो है स्थापना किया गया है। यहाँ पर दोस्तों देखिए प्रमुख वन्यजीव अभ्या प्रमुख वन्यजीव कौन कौन से, हाथी है, तेंदुआ है, हिरन पाए जाते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ बिरानवे में दोस्तों एशियाई हाथियों के लिए जो है हाथी परियोजना की शुरुआत की गई दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य में, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था आपको ये बतानी है। देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए नंबर जो कि उलीहातू, ठीक है। ध्यान रखिए सो पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को देखिए उलीहातू गांव में खूंटी में देखिए इसका जो है जन्म हुआ है, ठीक है। पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर, आप लोग डेट याद रखिएगा, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को देखिए इसका जो है खूंटी के उलीहाती गाँव में इसका जो है जन्म हुआ है। इन्होंने सो वन और भूमि पर आदिवासियों के प्राकृतिक अधिकार के लिए व्यापक लड़ाई लड़ी, ठीक है। बिरसा मुंडा के देखिए जमींदारों और साहूकारों द्वारा मूलवासियों के खिलाफ निर्णायक बगावत का नेतृत्व भी किया, ठीक है। बिरसा मुंडा झारखंड के जो है प्रमुख आदिवासी नेता थे। अठारह सौ पंचानवे और उन्नीस सौ तक उलगुलान विद्रोह का देखिए नेतृत्व प्रदान किया और नौ जून उन्नीस सौ को देखिए इसकी जो है मृत्यु हो गई थी रांची के रांची के जेल में दोस्तों, ठीक है, हैजा नामक बीमारी के कारण। चलिए यहाँ से देखते हैं सारे क्वेश्चन आप लोग का साइंस का है, ठीक है। देखिए आपकी आंखों तक पहुंचने से पहले वस्तु से प्रकाश किरणें क्रॉस होती है, इसलिए प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखी गई छवि डैश होगी। तो कैसे होगी, सो आइए देखिए हम आपको ऑप्शन दिखा रहे हैं। ये रहा देखिए आप लोग का समान, परिवर्धित, व्युत्क्रमित और हरासित, या फिर देखिए हरासित होगी। ये क्वेश्चन नंबर देखिए आप लोग का थर्टी वन है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी नंबर, ध्यान रखिएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर व्युत्क्रमित और हरासित होगी, ठीक है। सी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। आइए हम आपको दोबारा दिखाते रहें। आपकी आंखों तक पहुंचने से पहले वस्तु से प्रकाश किरणें क्रॉस होती है, इसलिए प्रकाश जो है प्रकाश सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखी गई छवि होगी। तो कैसी होगी, व्युत्क्रमित और हरासित होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का थर्टी वन, सी आंसर इसका जो है राइट हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतिम अंतिम पंक्ति अंतिम पंक्ति में बैठे हुए एक छात्र को ब्लैक बोर्ड पढ़ने में कठिनाई होती है, वह डैश पीड़ित है। तो आपको बताना सो किससे पीड़ित है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी टू है। इस क्वेश्चन का आप लोग का जो है सही आंसर क्या होगा, सी नंबर, ठीक है, जो कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित है, ठीक है। अंतिम अंतिम पंक्ति में देखिए बैठे हुए छात्र एक छात्र को ब्लैक बोर्ड पढ़ने में कठिनाई होती है, वह देखिए किससे पीड़ित है, तो निकट दृष्टि दोष से, क्योंकि दोस्तों दूर में बैठा हुआ है। अगर यदि नज़दीक में नज़दीक से वो देखने में उसको जो है प्रॉब्लम होता है तो उसको देखिए दूरदृष्टि फिर उसको जो है बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर उल्टा होता है इसमें, यदि आप दूर की चीज़ें आप लोग देखिए मतलब दूर से बैठे हुए नहीं दिखाई देते हैं आपको, तो उसको निकट दृष्टि दोष कहा जाएगा। और जब आप सामने बैठकर आप देखते हैं तो नहीं दिखाई देता, उसको जो है दूरदृष्टि दोष कहा जाता है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, अंतिम अंतिम पंक्ति में बैठे हुए एक छात्र को जो है ब्लैक बोर्ड पर लिखे हुए विषय वस्तु नहीं दिखाई देता है तो वह छात्र निश्चित रूप से निकट दृष्टि दोष से देखिए पीड़ित है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष जो जिसको हम लोग मायोपिया और देखिए शॉर्ट साइटनेस शॉर्ट साइटनेस भी देखिए कहा जाता है, ठीक है। आंखों को जो है ऐसा दोष जिसमें निकट की वस्तुओं तो साफ साफ दिखाई देती है, परंतु दोस्तों दूर की चीज़ें जो है नहीं दिखाई देता है। ऐसा माना जाता है कि जो व्यक्ति दो मीटर या छः पॉइंट छः फीट की दूरी के बाद जो है चीज़ें साफ नहीं देखता है तो वह दोस्तों देखिए निकट दृष्टि दोष से पीड़ित है, ठीक है। इसके निवारण के लिए दोस्तों ध्यान रखिएगा अवतल लेंस के चश्मे का जो है प्रयोग की मतलब प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। ध्यान इसके निवारण के लिए दोस्तों देखिए कौन सा चश्मा प्रयोग किया जाता है तो अवतल लेंस का, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों अवतल लेंस का। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले रंग की बजाय काला दिखाई देता है क्योंकि आपको यह बतानी है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, इसका सही आंसर होगा बी नंबर, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसमें एक अंतरिक्ष यात्री को जो है आकाश नीले की बजाय देखिए काला दिखाई देता है क्योंकि बाह्य अंतरिक्ष में कई कोई वातावरण देखिए नहीं है, ठीक है। ध्यान रखिएगा सब, क्योंकि बाह्य अंतरिक्ष में देखिए कोई वातावरण नहीं है। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले इंसान कौन थे दोस्तों? तो ध्यान रखिए यूरी गागरिन देखिए अंतरिक्ष में जाने वाले पहले इंसान थे, ठीक है। क्या क्या नाम था दोस्तों? देखिए यूरी गागरिन, ठीक है। ध्यान रखिए सो अंतरिक्ष में एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले की बजाय काला दिखाई देता है क्योंकि बाह्य अंतरिक्ष में कोई वातावरण नहीं है, ठीक है। इसी कारण दोस्तों इसका आकाश जो है अंतरिक्ष यात्री में अंतरिक्ष को देखिए आकाश नीले की बजाय काला दिखाई देता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखेंगे। देखिए बैटरी सेल शक्ति आपूर्ति आदि संवाहक के चारों ओर डैश को बनाए रखने में सहायता करती है। बैटरी है, सेल है, शक्ति आपूर्ति आदि संवाहक के चारों ओर डैश को बनाए रखने में सहायता करती है। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है। देखिए इसका सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि विभवांतर, देखिए सही आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिए इसमें विभवांतर इकाई धनावेश को जो है एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को जो है उन दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहते हैं, ठीक है। विभवांतर किसे कहते हैं दोस्तों? ध्यान रखिएगा, इकाई धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को किए गए कार्य को देखिए उन दो बिंदुओं के बीच को विभवांतर कहते हैं। विभवांतर को देखिए वोल्ट मापी द्वारा जो है मापा जाता है। इसका दोस्तों वोल्ट क्या होता है, भी देखिए इसका, इसको हम लोग डिनोट करते हैं, ठीक है। इसका इकाई, इसका देखिए इकाई वोल्ट भी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी फाइव है, शुद्ध धातु की तुलना में मिश्र धातु की डैश अधिक है।
ये क्वेश्चन नंबर देखिए बी है, यानी प्रतिरोधकता, इसमें देखिए सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। मिश्र धातु वह वस्तु है जिसमें धातु के सब गुण होते हैं, इसमें दो या दो से अधिक धातुएं या दो, आ, फिर देखिए इसमें जो है दो या दो से अधिक धातुएं या फिर देखिए धातु और अधातुएं होती है, ठीक है, जो पिघल, पिघली हुई दशा में एक दूसरे से पूर्ण रूप से जो है घुली रहती है और ठोस होने पर स्पष्ट परतों में अलग नहीं होती है, ठीक है। शुद्ध धातु की तुलना में मिश्र धातु की जो है प्रतिरोधकता अधिक होती है। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, शुद्ध धातु की जो है तुलना में मिश्र धातु की प्रतिरोधकता अधिक होती है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, आँख डैश का, आँख का डैश आँख से वस्तु की वह न्यूनतम दूरी है जिसे बिना तनाव से स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी सिक्स है, इसका सही आंसर होगा ए नंबर दोस्तों, जो कि निकट बिंदु, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आँख का जो है निकट बिंदु आँख से वस्तु की वह न्यूनतम दूरी है जिसे बिना तनाव के स्पष्ट रूप से देखिए देखा जा सकता है। आँख के निकट बिंदु का मान कितना होता है, तो 25 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। अर्थात स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी आप लोग का कितना होता है तो 25 सेंटीमीटर होता है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं। सिरके का उपयोग अचार में होता है क्योंकि, इसका आपको बताना ही आंसर देना है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए इसका सी नंबर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा सिरके का उपयोग दोस्तों अचार में होता है क्योंकि यह सूक्ष्म जीवों को जो है बढ़ बढ़ने से देखिए रोकता है, ठीक है। सिरके का उपयोग जो है अचार में होता है क्योंकि यह सूक्ष्म जीवों को जो है बढ़ने से रोकता है। इसमें फफूंदी को भी देखिए समाप्त किया जा सकता है, ठीक है। इससे जो है फफूंदी को भी जो है समाप्त किया जा सकता है। सिरके में जो है पाँच से बीस प्रतिशत तक देखिए एसिटिक अम्ल होती है। ध्यान रखिए इसको, सिरके में देखिए पाँच से बीस प्रतिशत तक जो है एसिटिक अम्ल होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए, डैश एक निष्क्रिय गैस है, तो आपको बतानी है। देखिए क्वेश्चन नंबर ये थर्टी एट है, इसका सी नंबर इसका राइट आंसर होगा हीलियम। तो दोस्तों आप लोग ध्यान, निष्क्रिय गैस देखिए आवर्त सारणी शून्य वर्ग में छह तत्व हैं, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिए सो निष्क्रिय गैस जो कि आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में देखिए छह तत्व हैं, जिसमें हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, क्रिप्टॉन है, जेनॉन है और रेडॉन है, ठीक है। ये सभी देखिए आप लोग का जो है तत्व रासायनिक दृष्टिकोण से जो है निष्क्रिय है, ठीक है। अतः इन तत्वों को जो है अक्रिय गैस उत्कृष्ट गैस कहते हैं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों इसका। अगला क्वेश्चन देखिए, आवर्त आधुनिक आवर्त नियम कहता है, ठीक है। आधुनिक आवर्त नियम कहता है कि तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण उनके डैश के आवर्ती फलन होते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी नाइन है। आलिया चलिए हम आपको देखिए ऑप्शन दिखा रहे हैं, ये रहा आप लोगों का देखिए ऑप्शन है। सी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। आधुनिक आवर्त नियम कहता है कि तत्वों के जो है रासायनिक और भौतिक गुण उसके परमाणु संख्या के जो है आवर्त फलन को आवर्त फलन होते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी है, धातु खींचकर उससे पतली तार बनाने के गुणधर्म को डैश कहते हैं। धातु खींचकर उससे पतली तार बनाने के गुणधर्म को डैश कहते हैं। ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी है, बी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा तन्यता। ठीक है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा धातु के जो है बहुत सारे भौतिक गुण होते हैं। ठीक है, उनमें से जो है एक है आप लोगों का यहाँ पर तन्यता। ठीक है, जो कि लचीलापन या तन्यता इसको जो है कहते हैं। धातु जो है लचीले होते हैं, धातु के इसी गुण को जो है लचीलापन कहा जाता है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा धातु के जो है इस गुण के कारण धातु को जो है खींचकर पतले तार में जो है बदला जाता है। धातु के इसी गुण के कारण जो है अल्युमिनियम, तांबा आदि का जो है प्रयोग बिजली के तार में जो है बनाने में तथा लोहे का उपयोग करने, लोहे का उपयोग दोस्तों क्रेन, पुल आदि के लिए जो है मोटे तार पर जो है बनाने के काम में देखिए आता है। ठीक है, आइए अगले देखिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी वन है। इनमें से कौन मनुष्य को पाचन क्रिया में देखिए मदद नहीं करता है? तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा बी नंबर, ध्यान रखिएगा बलगम। दोस्तों देखिए आप लोग ध्यान रखिएगा मनुष्य द्वारा जो है भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित पांच क्रियाओं से गुजरना पड़ता है। दोस्तों कौन कौन सा? अंतर अंतर्ग्रहण होता है पहला, दूसरा पाचन होता है, फिर देखिए अवशोषण होता है, फिर स्वांगीकरण होता है और पांचवा दोस्तों आप लोग का जो है मल मल परित्याग होता है। इन क्रियाओं को जो है पूर्ण रूप करने में पीत पेप्सिन, पीत पेप्सिन, लारमय प्रोटीन समूह आदि जो है इसकी सहायता करते हैं। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन ये फोर्टी टू है। देखिए टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड नामक अम्ल होता है, तो ये बताने से इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड नामक अम्ल होती है। Question number forty two, A number देखिए इसका जो है सही आंसर होगा, सही है। ठीक है, यहाँ पर टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड नामक अम्ल होता है जो कि बिल्कुल सही है। देखिए टमाटर में ऑक्जेलिक ऑक्जेलिक एसिड नामक अम्ल होता है। ठीक है, टमाटर जो है विश्व में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाली सब्जी है। इसकी उत्पत्ति दोस्तों देखिए दक्षिण अमेरिका एंडीज में हुई है। तो ध्यान रखिए दोस्तों इसकी उत्पत्ति जो है दक्षिण अमेरिका एंडीज में हुई है। मैक्सिको में देखिए इसका भोजन के रूप में प्रयोग आरंभ हुआ। ठीक है, लाइकोपीन, ध्यान रखिए लाइकोपीन के कारण दोस्तों टमाटर का जो है रंग लाल होता है। आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है। देखिए धमनियाँ आपको बताने से यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी थ्री है और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है दोस्तों? ए नंबर। ठीक है, जो कि धमनियाँ ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन युक्त रक्त को दिल से शरीर के अन्य भागों में जो है ले जाती है। ठीक है, धमनियाँ जो है ऑक्सीजन युक्त रक्त को दिल से शरीर के अन्य भागों में ले जाती है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री था। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में प्रत्यक्ष शक्ति के लिए प्रयुक्त होने वाली इकाई आपको देखिए बतानी है क्या है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी फोर है, इसका सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों, जो कि वोल्ट एम्पियर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। ठीक है, किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में प्रत्यक्ष शक्ति के लिए प्रयुक्त होने वाली इकाई वोल्ट एम्पियर है। ठीक है, बी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। फोर्टी फाइव देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार प्रत्येक आवर्त बाईं से दाईं ओर क्या होता है आपको ये बतानी है। क्वेश्चन नंबर ये 45 है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा, बी नंबर दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो कि ध्यान रखिएगा आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार प्रत्येक आवर्त में बाईं से दाईं क्या होता है कि धात्विक प्रकृति घटती है और अधात्विक प्रकृति जो है घटती है, ठीक है। धात्विक प्रकृति घटती है और अधात्विक प्रकृति भी यहाँ पर जो है घटती है, ठीक है। आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 46 है, निम्न में से किस मुगल शासक ने झारखंड को सर्वप्रथम अपना करदाता प्रदेश बनाया? ये क्वेश्चन नंबर 46, इसका सही आंसर होगा अकबर, यानी ए नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। 47 देखिए, निम्न में से कौन सा जो है शासक उदयनाथ शाह का उत्तराधिकारी था? ये देखिए इसका सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि श्याम सुंदर शाह सही आंसर होगा। 48 देखिए, 1771 ईस्वी में गोपाल राय को पलामू का शासक नियुक्त करने के बाद अंग्रेजों ने पलामू पर कितना वार्षिक मालगुजारी तय किया? तो ये क्वेश्चन नंबर 48 सी नंबर होगा दोस्तों, जो कि चार हज़ार रुपये राइट आंसर होगा। 49 देखिए अच्छा क्वेश्चन है, यूल रूल की प्रमुख प्रमुख विशेषता क्या थी आपको ये बतानी है। देखिए क्वेश्चन नंबर 48 है, सॉरी 49 है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि इसके तहत ग्राम प्रमुख को पुलिस की शक्तियां जो है प्रदान की गई थी। क्वेश्चन 50 देखिए, सिंहभूम क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रारंभ होने से पूर्व ही सिंहभूम का जो है कमिश्नर यहाँ से कोलकाता भाग गया था। उस कमिश्नर का देखिए नाम आपको बतानी है क्या है, तो फिफ्टी एस ए नंबर जो कि सिसमोरा, इसमें देखिए सिसमोर इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए इसको जरूर वीडियो को लाइक करके जाएं। धन्यवाद।